ड्रक्स मामल में कई बड़े बॉलिवूड स्टार्स के नाम जो हैं सामने आ चुके हैं जिसके चलते उन्हें काफी क्रिटिसिजम फेस करना पड़ा था लेकिन स्टार्स की ड्रक्स लेनी की असली वज़ा जो है सामने नहीं आ पाई थी और अब राखी सामत ने इस पर अपनी चुपी तोड़ी है और एक चैनल को दिये इंटर्वीव में कहा है आखिर बॉलिवूड स्टार्स क्यों ड्रक्स का सेवन करते हैं और राखी ने उसका असली कारण भी सबको बताया है उन्होंने कहा है कि बॉलिवूड स्टार्स ड्रक्स का सेवन इसलिए करते हैं ताकि उन्हें भूखना लगे वो स्लिम फिट बने रहें इसलिए स्टार्स अलग-अलग तरीके से ड्रक्स लेते हैं राखी ने कहा है मैं पिछले 15 सालों से बॉलिवोड इंडस्ट्री में एक्टिव हूँ राखी कहती है ये कलाकार अपने ग्लामर को मेंटेन करने के लिए ड्रग्स लेते हैं हाला कि कुछ लोग नशे के लिए भी ड्रग्स लेते हैं मगर झादातर से लैप्स अपने ग्लामर अनदास को मेंटेन करने के लिए ही ड्रग्स का सेवन करते हैं राखी का कहना है कि इंडस्ट्री के जादातर कलाकार ड्रग्स के आदी है उनका कहना है ड्रग्स की वज़े से भूख नहीं लगती है इसलिए लड़कियां खुद को स्लिम ट्रिम रखने के लिए ही इसका इस्तेमाल करती है राखी ने बताया कि एक एक्ट्रस पर वजन को लेकर काफी प्रेशर रहता है उन्हें यही डर सताता रहता है कि अगर उनका वजन बढ़ गया तो उन्हें फिल्मों में काम कैसे मिलेगा यही कारण है स्ट्रार्स को ड्रक्स की लत रहती है राखी ने कहा है मैं खुद वजन बढ़ने की बात को लेकर काफी परिशान थी उस समय मैं इंडस्ट्री में कई लोगों से बात करती थी तो वो लोग मुझे ड्रक्स और हैश लेने की सला देते थी कुछ लोग ने तो मुझे यहां तक कह दिया था कि यह काफी आम बात है बहुत लोग स्लिम रहने के लिए इसका यूज करते हैं राखी ने आगे कहा कि नए ड्रक्स की जगा योगा को चुना था वेल आपका क्या कहना है राखी की इस बातों पर अपनी राइ कमेंट्स कर लिपते हैं बहुत बूरी हाला दो गई है गरम-गरम यह देख सकते हैं कि आज मैंने कौन से सबजी बनाई है यह यह मैंने बनाई है आलू, टमाटर और क्याबेज जैसे मेरे माम बनाई है बैसे बनाई है और यह मैंने सिम्बला मिर्च को प्राई कर दिया है ताकि थोड़ा यह रोटी के साथ थोड़ा चेट पटा लगे और यह सबजी जो है यह कैबिज की सबजी और यह मैंने आटा मल के रखा हुआ है आटा मल के रखा हुआ है और मेरी बहुत बुरी हाला था आज सोच रहे हो कि यह एक टीशेट की बैंदी मेरे बास कपड़े नहीं है उतने गर में अभी इसको दोडो के दो चार सेम टीशेट मेरे पार तीन चार और सेम अलग अलग सेंग तो दोस्तों यह मेरी सिम्मला मिर्च पढ़या पक्रिये मतलब एक चटनी टाइप और यह मेरा आज चमाटर और आलू की सबजी और आटा तो मैंने मल कही रखा है यह देखिए और आटा पसीना पसीना हो गई हूँ दोस्तों यह पुकू वाव आज मैं अच्छा चक्या नखाऊंगी यह मेरी रोटी है यह मैं पका रही हूँ मेरी रोटी यह देखो बड़िया आज मेरे सुस्राल वाले मेरी सास होती मेरी सास होते है तो कहते है वाँ मेरी बहु वाँ क्या बात है क्या सबजी बनाई है क्या सबजी बनाई है क्या चटनी बनाई है सिम्ला मेर्ची और क्या रोटी बनाई है मेरी सास है सब्लों कितना प्रावड होते हैं देखो वाव फाइनली आज लॉन्ट फूड रोटी ब यह देखो ओप्स यह देखो आओ यह देखरे आप बॉलुवूट इंदस्ट्री की हर खबर और नई वीडियो देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक, इंस्टेब पर फॉलू और यूटूब पर तड़का बॉलुवूट को करें सब्सक्राइब